सो हेलो दोस्तों वेलकम बैक तो नर वीडियो और यह कोई डेवलपमेंट से रिलेटेड वीडियो नहीं है बट इस वीडियो मैं आपसे बात कर रहा हूँ अपने टेस्ट सर्वर के बारे में सो अगर आप मेरे डिस्कॉर्ड सर्वर पे हो तो आपने यह अनॉस्मेंट देखे होगी जहां पर मैंने आपको बताया था कि मैं ESX और QBus का एक टेस्ट सर्वर लेके आ रहा हूँ दोनों अलग-अलग सर्वर्स होईंगे यहां पर आप वो स्क्रिप्ट और वो सर्वर टेस्ट कर सकते हो जो मैंने अपने वीडियो में दिखाया है और इनका में नेम है कि जादतर चीज़े हम सिंगल प्लेयर में चेक नहीं कर सकते एक पुलिस ही देख लो पुलिस में इतने सारे कमांड्स हैं और काफी सारी पुलिस में चेक करते हो आपको वह दिक्कते या अगर वहां पर कोई प्रॉब्लम है तो आपको देखने को नहीं मलती इसके अलावा कि कभी कभी स्क्रिप्ट में प्रॉब्लम होती है या फिर जब आप सर्वर में डालते हैं तो आपकी तरफ से कोई गलती हो जाती है इसके लावा इस servers का IP and सारी details आपको इस Discord server में देखने को मिलेगी, वो server जादा से जादा next week तक आ सकते हैं, दोनों server Singapore या फिर जर्मनी बेस्ट होएंगे, and इनका एक separate discord channel, और यहां पे बग्स आप शेयर करो, and उनका जो solution है, जो problem fixes है, वो सारी आपको यहां पे देखने को मिल इसके लावा discord पे भी काफी सारे लोग है, अगर आप देखोगे मेरे discord पे, काफी helpful लोग है, काफी friendly लोग है, so वो भी आपको help कर देंगे, या फिर अगर मैं available हूं, आजकल मैं कम आ रहा हूं discord पे भी, so अगर मैं होंगा, तो मैं भी आपकी help कर दूँगा, इसके लावा, आपके पास कोई script है, अच्छी script है, जो आप share करना चाहते हो, लोगों में, so वो अभी आप यहाँ पे share कर सकते हो, मैंने आपे channel का link दे रख है, script share का, यहाँ पे अपनी 5M के लिए ESX IQBUS की कोई script share कर सकते हो, और वो server में हम डाल देंगे, अगर लोगों को, वो script पसंद आत and वो एक survival server होगा, बट एक अच्छे hardware पे होगा, जिससे आपको कोई lag या कोई problem नहीं आएगे, खेल ले मैं minecraft, अपने friends के साथ, and वो भी free होगा, कोई भी आके खेल सकते है, वो server पे, इसके लावा कई सारे लोग में इसे पूछ रहे थे, ESX 2 QBUS वाली video का, तो उसका मैं आ रादा डिटेल में जाएगी, क्योंकि उसमें एक मापको function समझा हूँगा, इस function की क्या working है, and so on, so function मेर को एक अलग से लिखने पड़ेंगे, फाइल में, एक ऐसी फाइल बनानी पड़ेगी, जो आपके भी समझ में आज है, ढंग से, so ये सब करने में थोड़ा टाइम के बारे में वीडियो भी आ रही है, वो इस मन्त पॉसिबल है, जो मैं डाल दूंगा, so दोस्तो बस ये शेर करना था इस वीडियो में, and अगर आपको ये अपडेट्स अच्छे लगे हो, तो वीडियो लाइक करना है, and इसके लिए आपको कोई सजैशन हो, तो आप नीचे कोमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं जरूर वो पढ़ूंगा, and अगर मेरे को अच्छा लगा, so मैं वो इंप्लिमेंट करके भी देखूंगा, इस वीडियो में दोस्तों, इतना ही, मैं मिलता है आप से किसी और वीडियो में, तब तक के लिए, बाई! झाल